Hello friends, welcome to my YouTube channel shiv study of law. Friends, आज के टॉपिक में भारतीय संविधान में संविधान सभा से संबंधित महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्नों को देखेंगे, जो कि न्यायिक एवं अन्य परीक्षाओं में अधिकतर पूछे ही जाते हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको अगली वीडियोज का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त होता रहे। तो देखते हैं प्रश्नों को। संविधान सभा से प्रश्नों को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन प्रस्ताव के तहत किया गया था। इसमें प्रत्येक 10 लाख की आबादी के लिए एक प्रतिनिधि का प्रावधान था। नेक्स्ट है, संविधान सभा के प्रतिनिधियों का निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर नहीं हुआ था, अतः इससे एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न संस्था नहीं माना जा सकता है। नेक्स्ट है, संविधान सभा में ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ छियानवे और ब्रिटिश भारत से दो सौ बानवे तथा कमिश्नरी क्षेत्रों से चार तथा देसी रियासतों से तिरानवे प्रतिनिधि चुने गए थे। नेक्स्ट है, संविधान के अंतिम मूल मसौदे पर 24 जनवरी 1950 को हस्ताक्षर किए गए। नेक्स्ट है, संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में संपन्न हुई, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। स्थायी अध्यक्ष 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था, जो कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में उनको चुना गया। नेक्स्ट है, कांग्रेस कार्यकारिणी ने 1934 में पटना अधिवेशन में वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव पारित किया था। नेक्स्ट है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार डॉक्टर बी एन राव थे। नेक्स्ट है, संविधान सभा में भीमराव अंबेडकर का निर्वाचन पश्चिम बंगाल से हुआ था। नेक्स्ट है, डॉक्टर बी एन राव द्वारा तैयार संविधान के प्रारूप पर विचार के लिए 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। नेक्स्ट है, प्रारूप समिति में अपने योगदान के कारण ही डॉक्टर अंबेडकर को संविधान का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट है, प्रारूप समिति में कांग्रेस के एकमात्र सदस्य के एम मुंशी थे। नेक्स्ट है, संविधान सभा में हैदराबाद रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट है, संविधान निर्मात्री परिषद के झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। नेक्स्ट है, संविधान सभा ने 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया, जो कि भारत का स्वाभिमान तिरंगे झंडे को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया। नेक्स्ट है, संपूर्ण संविधान के निर्माण में दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा था संविधान को तैयार होने में। नेक्स्ट है, संविधान के प्रारूप पर 114 दिनों तक चर्चा चली था, तीन वाचन हुए। नेक्स्ट है, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति निर्वाचित किया। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा और विस्तृत लिखित संविधान है, जिसमें मूलतः 22 भाग हैं, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, बा आठ अनुसूचियां थीं।
वर्तमान में इस संविधान में 26 भाग, चार सौ छियालीस अनुच्छेद व बारह अनुसूचियां हैं। हालांकि भागों एवं अनुच्छेदों का क्रम संख्या अभी भी पूर्ववत वाला ही है, जो कि 22 भाग एवं तीन सौ पचानवे अनुच्छेद ही हैं और अनुसूचियां उस समय आठ थीं, परंतु वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। भाग ए बी सी करके बड़े हैं, लेकिन मूल जो भाग हैं वो बाईस ही हैं। इसी तरीके से अनुच्छेद भी ए बी सी करके बढ़ाए गए हैं, लेकिन जो मूल अनुच्छेद हैं वो तीन सौ पचानवे ही हैं। परंतु मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थीं, परंतु वर्तमान में चार अनुसूचियां बढ़ चुकी हैं, जो कि बारह अनुसूचियां हो गई हैं। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की विशालता के कारण ही इसे वकीलों का स्वर्ग, लायर्स ऑफ पैराडाइज कहा जाता है। नेक्स्ट है, संविधान सभा में प्रतिनिधियों का निर्वाचन प्रांतीय विधानसभा द्वारा एकल संक्रमणीय मत पद्धति से अनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार किया गया था। नेक्स्ट है, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत, अधिनियमित व आत्मर्पित किया गया है। इसी कारण प्रत्येक वर्ष 26 नवंबर को विधि दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आज के प्रश्न भारतीय संविधान में संविधान सभा से चूँकि प्रश्न महत्वपूर्ण थे उनको देखा, तो ये प्रश्न आपकी परीक्षाओं में हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर अवश्य कर दें, जिससे कि अन्य लोग भी वीडियो का लाभ उठा सकें। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको अगली वीडियोज का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care. जय हिंद, जय भारत।